मतलब सबसे ज़्यादा अगर मरेंगे तो यही लोग मरेंगे सिर्फ मैं इटली की एक हॉस्पिटल की बात बता था हूँ पिछले डेड़ मेने में महां सौ से ज़्यादा डॉक्टर मर चुके हैं चार दिन पहले एक कोरोना के पेशन्ट को एक कार्डियो लॉजिस्ट ने गंगा राम में चेक किया आज गंगा राम के 108 डॉक्टर और नर्सें क्वरंटाइन हैं और अब उनके टेस्टिंग होगी जब तीन टेस्ट हो जाएंगे नेगटिव निकलेंगे उसके बाद वो दुवारा आ सकते हैं तो एक बंदे की बेवकुफी से पूरा डिपार्टमेंट हिल सकता है और यह हो चुका है तो इसको बहुत सीदे से लिजिए यह कोई मजाक नहीं है यह खेल नहीं है अगर यह थोड़ा सा भी इसमें अगर कुछ लिनियंसी होती तो भारत का परधानमंत्री आके हाथ जोड बेग 204 एंडिया में पाँ जा быть इंडिया में सकते का मतलब होता है कॉम्मीनिटी स्प्रेड का मतलब क्या होता है अगर यहां पर एक लाख लोग हैं तो दो- submelia कभी हुआ तो एक लाख पूंपstro सकता है तो इस वाइरस को का कोई टीटमेंट नहीं है इसका इसमें जो जितने भी टीटमेंट है जो लोग आईशू से वाफस भी आ रहे हैं उनके भी लंग्स एफेक्टेट मिले हैं पैचेज लंग पे रह जाते हैं 30% लंग डैमेज तक भीखाया जाता है तो आपको इसको स महवत हैं वह यह है जो डर गया सो बच गया तो डरना जरूरी है इसमें जो नहीं डरेगा वो मारा जाएगा यह सी ध्यान रखना और बिल्कुल गलत सभी मत रहिएगा एक चोटी सी में आपको एक्जांपल बताता हूं आप आपकी बहुत अच्छी इमिनिटी है आप बार तो वह आपकी लोग इमिनिटी अच्छी इमिनिटी और ताकत होने के बाव जो लोग इमिनिटी पे वह आपको अटैक करके बिमार कर सकता है अब इसमें सबसे इंपोर्टन चीज क्या है हमारे पास बस एक सिल्वर लाइन यह है कि अगर हमने अगले एक महीने में इस वायर सब्सक्राइब से बचा लिया तो हमारी बहुत बड़ी रैस्पॉंसिबिलिटी है इसको डील करने के लिए और हमें इसमें किसी भी हालत में फेल नहीं होना है इस वायरस के कुछ चीजें हैं जो बाकियों देशों में पहले गया हमारे पास बात में आया जबकि चाइना का बॉर्टर हम से मिलता हुआ है यॉरॉप में गया अमेरिका में गया तो जब वो शुरू में यह जब यह गया है तो इस वायरस के बारे में लोगों को बिलकु कर लिया वो बच जाएगा और वो ना सिर्फ खुद बचेगा वो अपने कुलीक्स को अपनी फैमली को भी बचाएगा